किसी भी नमबर को मुझे अगर लाक की फॉर्म में लिखवाना है तो कैसे मैं लिखवा सकता हूँ? जैसे 23 लाक यहाँ पर नमबर में लिख्या है यहाँ पर 23.00 लाक येस आज हम इस वीडियो में यही जानने वाले वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस वेलकम बाक तो मैं चैनल एक्सेल ओनलाइन एडवाईसर जहाँ पर एक्सेल से रिलेटेद टिप्स और ट्रेक्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ पुरानी किसी भी वीडियो में कोई भी इश्यू है या गाइस किसी भी नई वीडियो के लिए आप कोई सजेशन शेयर करना चाहते हैं मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन पे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मेरी कॉंटाक डिटेल्स है जहाँ पर आप मुझे एजीली कॉंटाक कर सकते हैं बात करते हैं डेटा की लेफ्ट साइड में मैंने कुछ नंबर्स लिखे हैं मैंने पहले यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ कॉपी करने के बाद मुझे डेटा सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस वान प्रेस करना है जिससे फॉर्मेट सल का बॉक्स उपन हो जाता है आखरी में कस्टम बॉक्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर इसे ब्लैंक करने के बाद हमें कॉछ działa करनी है वह क्य करनी है वीडियो ध्यान से देखिएगा पहला हमें पुट करना है हैस्टाग उसके बाद तीन कॉमाज 1, 2, 3, then a full stop like a dot उसके बाद 2 zeros, 1, 0, 2, 0 अगर इसके बाद अब मुझे यहाँ पे numbers के बाद lakh लिखवाना है, तो मैंने यहाँ पे lakh लिखवा के inverted commas close कर दिये, और दो बार percentage के sign अगर आपको lakh नहीं चाहिए, तो आप simplest lakh को और यह दो inverted commas को अटा सकते हैं अब इसके बाद main क्या है, जो 2 percentage की sign आपने यहाँ पे दिये हैं first percentage का sign से पहले मुझे click करना है and keyboard में control plus j press करना है, एक साथ and then ok, यहाँ पे आप देखेंगे value के साथ lakh plus 2 percentage आए है percentage को अटाने के लिए simply wrap text पे click करेंगे तो percentage हट जाएगा 23 lakh जो numbers में लिखा था, अब 23.00 lakh लिखा रहा है, जो की बहुत अच्छा दिखाने में presentation में यह काम आता है यहाँ पे जो गौर करने वाली बात है, second last value 34,60,756 को इसने 34.61 lakh में दिखाया है, यानि nearest round of value I hope कुछ आप में नया सीखा हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो do like, comment and subscribe Thank you कर दो कर दो